anuradhapaudwal के बीच में बिल्कुल भी नहीं बनती। alkayagnik एंड anuradhapaudwal एक दूसरे की तरफ देखते भी नहीं हैं, एक दूसरे के लिए मुस्कुराते भी नहीं हैं, एक दूसरे के बारे में बात भी नहीं करते हैं अपने इंटरव्यूज़ में। एंड अगर किसी इवेंट में, किसी फंक्शन में एक दूसरे से टकरा जाते हैं तो भी एक दूसरे से मुंह फेर लेते हैं। क्या हो गया है था ऐसा जिसकी वजह से alkayagnik एंड anuradhapaudwal एक दूसरे के साथ इस तरह से बिहेव करते हैं, इस बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो जैसा कि हम सब जानते हैं कि alkayagnik ऑब्वियसली नाइनटीन एटीज़ से लेकर के नाइनटीन नाइन्टीज़ तक उन्होंने कम्प्लीटली इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के म्यूजिक सीन को डोमिनेट किया। हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में मिड एटीज़ से लेकर के मिड टू थाउजेंड्स तक alkayagnik numero uno singer थी। Most of the songs alkayagnik के पास ही जाते थे। हर प्लेबैक सिंगर alkayagnik को एडमायर करता था, म्यूजिक डायरेक्टर्स alkayagnik को ही लेना चाहते थे। बट नाइन्टीज़ के वक्त एक ऐसा भी दौर था जब साधना सरगम एंड anuradhapaudwal ने alkayagnik के साथ कम्पीट किया था एंड एक थ्री हॉर्स रेस था anuradhapaudwal versus Sadhana Sargam versus alkayagnik। And उसी बीच नाइनटीन नाइन्टी में एक फिल्म आई थी जिसका नाम था दिल। दिल फिल्म को डायरेक्ट किया था इंद्र कुमार ने। आमिर खान और माधुरी दीक्षित की फिल्म थी और एक बहुत बड़ी ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी दिल। दिल फिल्म का म्यूजिक दिया था आनंद मिलिंद ने। आनंद मिलिंद की म्यूजिक डायरेक्टर की जोड़ी बहुत बड़ी हिट जोड़ी थी एंड आनंद मिलिंद alkayagnik को बहुत ज़्यादा पसंद करते थे, स्पेशली उनका सॉन्ग एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह जो तेज़ाब फिल्म का सॉन्ग था। उसके बाद alkayagnik आनंद मिलिंद की फेवरेट हो गई थी। इस फिल्म के लिए लिरिक्स लिखे थे समीर ने एंड समीर और आनंद मिलिंद दोनों ही एक पेज पे थे। वो चाहते थे कि फिल्म के सारे गाने anuradhapaudwal ही गाएं और ऐसा ही हुआ कि सारे गाने anuradhapaudwal ने ही गाए। बट इसके पहले कुछ ऐसा हुआ था जिसमें सारे गाने alkayagnik ने रिकॉर्ड किए थे। फिल्म के डायरेक्टर इंदर कुमार चाहते थे कि alkayagnik की फिल्म के सारे गाने रिकॉर्ड करें एंड इंदर कुमार का साथ दिया था उसमें फिल्म के प्रोड्यूसर अशोक ठकेरिया एंड इंदर कुमार खुद ने, जिन्होंने ये कहा था कि माधुरी दीक्षित के लिए alkayagnik की आवाज़ ज़्यादा सूट करेगी as compare to anuradhapaudwal। और ये चीज़ कह करके फिल्म के डायरेक्टर ने आनंद मिलिंद और समीर लिरिसिस्ट को कन्विंस किया था कि माधुरी दीक्षित के लिए alkayagnik की आवाज़ ज़्यादा अच्छी बैठेगी एंड alkayagnik से गाना रिकॉर्ड करवाया जाए। फिल्म के सारे गाने, मुझे नींद ना आए, हमें प्यार करने वाली, दम दमादम मस्त कलंदर, ये सारे गाने alkayagnik ने रिकॉर्ड किए थे विद उदित नारायण एंड सारे गाने बहुत अच्छे से रिकॉर्ड हुए थे। बट फिल्म की जब कैसेट लॉन्च होनी थी उस वक्त फिल्म की कैसेट निर्धारित समय पे लॉन्च नहीं हो पाया था। जब alkayagnik ने आनंद मिलिंद को फ़ोन करके पूछा कि फिल्म का कैसेट आज लॉन्च होने वाला था और कैसेट लॉन्च क्यों नहीं हुआ, तो आनंद मिलिंद ने alkayagnik को कहा कि कुछ टेक्निकल डिफिकल्टीज आ गई हैं एंड इसलिए कैसेट लॉन्च को एक हफ्ते के लिए पोस्टपोन कर दिया गया है। ये वजह आनंद मिलिंद ने alkayagnik को दी। उसी के अगले दिन alkayagnik ने स्टारडस्ट मैगजीन में एक खबर पढ़ी जिसमें एक तस्वीर छपी थी कि आनंद मिलिंद anuradhapaudwal के साथ एक रेस्टोरेंट में डिनर कर रहे थे। इस चीज़ को देख करके alkayagnik ने दो और दो चार कर लिया। alkayagnik को मालूम था कि साधना सरगम और anuradhapaudwal उनकी कॉम्पिटिटर्स हैं एंड उन्होंने इस चीज़ को कैलकुलेट कर लिया कि कल उनका कैसेट लॉन्च नहीं हो पाया और अगले दिन स्टारडस्ट में इस इमेज का छपना जहाँ पे आनंद मिलिंद anuradhapaudwal के साथ डिनर कर रहे हैं, उनको यही लगा कि मे बी अलका के गाने रिप्लेस कर दिए जाएंगे विद anuradhapaudwal। alkayagnik बिना बताए उसी दिन स्टूडियो पे पहुंच गई जहां पे गाना रिकॉर्ड अलका ने खुद किया था। उस स्टूडियो में alkayagnik ने देखा कि आनंद मिलिंद anuradhapaudwal से भी सारे गाने रिकॉर्ड करवा रहे हैं एंड इसको लेकर के anuradhapaudwal और alkayagnik के बीच में एक बहुत बड़ी कन्फ्रंटेशन हो गई। alkayagnik ने आनंद मिलिंद से अपने सारे रिश्ते ख़त्म कर दिए। आनंद मिलिंद के लिए एक और गाना गाया था alkayagnik ने जिसका नाम था साथिया तूने क्या किया, जो कि लव फिल्म का था, सलमान खान और रेवती की फिल्म का। एंड वो गाना भी बहुत बड़ा ब्लॉकबस्टर हुआ था, उसको अलका ने रिकॉर्ड कर लिया था। बट अलका ने आनंद मिलिंद के साथ एक बहुत बड़ा झगड़ा किया, उनको कन्फ्रंट किया और उनको पूछा कि ऐसा धोखा उनके साथ क्यों किया गया। उनको बोला गया कि टेक्निकल डिफिकल्टीज़ की वजह से स्टूडियो में कोई दिक्कत है एंड कैसेट लॉन्च नहीं हो पाई एंड वो टेक्निकल डिफिकल्टी एक ही दिन में ख़त्म हो जाती है और anuradhapaudwal वो सारे गाने रिकॉर्ड कर रही होती है। इसको लेकर के बहुत बहस हुई alkayagnik और आनंद मिलिंद के बीच में। एंड anuradhapaudwal जब आनंद मिलिंद के डिफेंस में आई तो उस वक्त alkayagnik और anuradhapaudwal के बीच में भी बहुत बड़ा झगड़ा हो गया। दोनों ने एक दूसरे को बहुत सारी चीज़ें भी कह दी, कुछ ऐसी चीज़ें कह दी जो कि अशोभनीय थी, बट फिर भी हीट ऑफ द मोमेंट में वो दोनों लोगों ने एक दूसरे को वो चीज़ें कह दी। बाद में आगे बढ़कर alkayagnik ने आनंद मिलिंद के लिए कोई भी गाना नहीं रिकॉर्ड किया। alkayagnik ने सारे कंडीशंस टर्मिनेट कर दिया आनंद मिलिंद के साथ और anuradhapaudwal के साथ भी alkayagnik ने लाइफ में कोई भी गाना कंपोज नहीं किया। उसके बाद 1997 में एक फिल्म आई थी जिसका नाम था इतिहास, जिसमें ट्विंकल खन्ना थी। उस फिल्म का भी एक गाना था जिसको alkayagnik ने रिकॉर्ड किया था, बट उस गाने को भी anuradhapaudwal से री रिकॉर्ड करवाया गया। एंड alkayagnik ने उस वक्त 1997 में स्टारडस्ट मैगजीन को एक इंटरव्यू दिया जिसमें उन्होंने सारी चीज़ें बताई कि दिल फिल्म के शूटिंग के दौरान, गानों के दौरान क्या चीज़ें हुई थी एंड क्या प्रॉब्लम है उनके और अनुराधा के बीच में। एंड अलका ने कहा कि अनुराधा कोई एक रंजिश निकाल रही हैं अलका के साथ, because Alka numero uno singer हैं। एंड अलका ने यह भी कहा कि ट्विंकल खन्ना के लिए अलका की आवाज़ ज़्यादा सूट करेगी, और उसके बावजूद anuradhapaudwal लगातार डायरेक्टर्स को कन्विंस करने की कोशिश करते रहती हैं कि उनकी आवाज़ ज़्यादा बेटर है हीरोइंस के लिए, उनकी आवाज़ ज़्यादा बेटर है, अ, फीमेल हीरोइंस के लिए as playback singer than alkayagnik. But obviously nineteen nineties तक alkayagnik डोमिनेट कर रही थी म्यूजिक सीन को, तो anuradhapaudwal ज़्यादा गाने नहीं गा पाई। बट दिल फिल्म के दौरान दिल फिल्म के पांचों गाने, चाहे मुझे नींद ना आए हो, चाहे हमें प्यार करने वाले, हमने घर छोड़ा है या दमादम मस्त कलंदर, ये सारे गाने उदित नारायण और alkayagnik ने रिकॉर्ड कर लिए थे। बट उसके बावजूद anuradhapaudwal ने आनंद मिलिंद को कंपो-, कन्विंस किया कि उनसे गाना रिकॉर्ड करवाया जाए। और जब ये चीज़ alkayagnik को पता चली तो उन्होंने anuradhapaudwal और आनंद मिलिंद को कन्फ्रंट किया और अपने सारे रिलेशंस टर्मिनेट कर लिए आनंद मिलिंद के साथ, और anuradhapaudwal और alkayagnik के बीच में खाई खिंचा गई जो कि आज तक भरी नहीं जा पाई है। alkayagnik एंड साधना सरगम।